ये नई नियमावली में किसी भी सेवा शर्त का दावा नहीं कर पाएंगे वो लोग। ये पूरी तरह से उन पर कुठाराघात है। नियमावली में लिखा है कि आयोग नियुक्त करेगा, परंतु कौन आयोग यह स्पष्ट नहीं है, भेग में रखा गया है। नियमावली के द्वारा 18 से 12 साल तक के नए शिक्षक अभ्यर्थी की उम्र रखी गई है, लेकिन 18 से 21, लेकिन अधिकतम आयु परीक्षा बाद में तय करेंगे। एक झटके में पुराने नए सभी को मान बराबर कर दिए। ये जो पास किए थे सीटीईटी और बीटीईटी, उस परीक्षा का क्या लाभ उनको मिला?
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। नई शिक्षक नियमावली को लेकर बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Vijay Kumar Sinha ने सरकार पर निशाना साधा है। उन्होंने सीधा-सीधा आरोप लगाया है और कहा है कि बिहार के बच्चों के भविष्य के साथ सरकार खिलवाड़ कर रही है। बता दें कि Vijay Kumar Sinha ने आरोप लगाते यह भी कहा है कि जिस तरह से, अ, सरकार इन सब मामलों में घालमेल कर रही है, बिहार की जनता सब कुछ देख रही है। पहले हम आपको सुनवाते हैं कि क्या कुछ कहना है बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Vijay Kumar सिन्हा।
बिहार राज्य अध्यापक नियमावली 2023 नियोजित शिक्षक अभ्यर्थी एवं सीटीईटी बीटीईटी पात्रता परीक्षा पास करने वाले के लिए ये कुठाराघात है। वर्ष 2006, 2012, 2020 में बनी नियमावली एवं विभिन्न कोटि में उसके द्वारा नियुक्त शिक्षक के लिए नियमावली 2023 को लिमिट कर दिया गया है। ये नई नियमावली में किसी भी सेवा शर्त का दावा नहीं कर पाएंगे वो लोग। ये पूरी तरह से उन पर कुठाराघात है। नियमावली में लिखा है कि आयोग नियुक्त करेगा, परंतु कौन आयोग यह स्पष्ट नहीं है, भेग में रखा गया है। नियमावली के द्वारा 18 से 12 साल तक के नए शिक्षक अभ्यर्थी की उम्र रखी गई है, लेकिन 18 से 21, लेकिन अधिकतम आयु परीक्षा बाद में तय करेंगे। एक झटके में पुराने नए सभी को मान बराबर कर दिए। ये जो पास किए थे सीटीईटी और बीटीईटी, उस परीक्षा का क्या लाभ उनको मिला? इतने दिनों से ये मामला लटका करके नियमावली के नाम पर उनके साथ ये फ्रॉडिज्म है, बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ है। और शिक्षक अभ्यर्थी जो परेशान था, बिहार सरकार के विभिन्न पदों पर अलग-अलग क्षेत्र में लगभग सात लाख पद खाली हैं। जितने लोग अभी हैं आधे से अधिक पद किसी किसी विभाग में खाली है और लोगों की मौजूदगी नहीं रहने से न मेरा शैक्षणिक वातावरण ठीक है, स्वास्थ्य महकमा कमजोर पड़ा है, हर विभाग के अंदर पूरी अस्त व्यस्त स्थिति है। आखिर सरकार चला कैसे रहे हैं बिना लोगों के, सक्षम लोग। एक तो आपने दुर्भाग्य से संविदा और नियोजन का सिस्टम लाया जो बिहार के हित में कहीं से भी उचित नहीं था। जब हम मंत्री थे उस समय मुख्यमंत्री जी का भी ध्यान आकृष्ट किया था और मुख्यमंत्री जी ने स्वीकार भी किया था। हमने कहा कि संविदा और नियोजन पर समर्पण नहीं होता है विभाग के प्रति, अनुभव नहीं होता है और पूरी तरह से हमारा वह विभाग अंदर से कमजोर हो जाता है। अब अस्थाई बहाली की बात कर रहे हैं, आधे से अधिक पद खाली है। भारतीय जनता पार्टी के साथ जब सरकार में थे तो उस समय भी आपने वचन दिया था कि अधिकतर विभाग में हम लोग बहाली करेंगे। महागठबंधन की सरकार नौ महीने से ज़्यादा हो गया, क्यों बहाली नहीं कर रही है? और बहाली के नाम पर, नियुक्ति के नाम पर महागठबंधन तो पहले से महाठगबंधन बना हुआ था, अब लोगों को भी ठगने का खेल शुरू हो गया। ये महाठगबंधन की जमात बहाली नहीं करेंगे, कितने दिन में विज्ञापन निकालेंगे, उसका क्या होगा। एक तो ये गलत बच्चों के साथ ये ठगी का खेल शुरू हुआ है, इसलिए ये खेल किए हैं कि कोई इसमें कोर्ट जाएगा, मामला अटकेगा, रोस्टर क्लियरेंस के नाम पर टाइम पास करेंगे, तब तक चुनाव आ जाएगा, लॉलीपॉप दिखा करके हम अपना बेतरनी पार कर लेंगे। ये बिहार के बच्चों के साथ, भविष्य के साथ खिलवाड़ न करें। सरकार के अलग-अलग विभाग में सात लाख के लगभग पद खाली है और सरकार को स्पष्ट जवाब देनी चाहिए, उतने लोग चाहिए, सरकार चलानी है, विभाग चलानी है, और आप इस तरह से टाइम पास कर रहे हैं, इतना इसमें भेग रख रहे हैं।
कि विद्यालय के अंदर दो तरह के शिक्षक होंगे, एक नियोजन के शिक्षक होंगे और एक सरकारी कर्मी के जो आयोग से आएंगे। क्या कर रहे हैं आप? ये कौन सी मानसिकता लेकर के? आपकी नीयत साफ नहीं है, आपकी नीति कभी सफल नहीं होगी। और जो खेल आपने खेला है इसके पीछे कहीं ना कहीं नियुक्ति घोटाला का मानसिकता झलकता है। अगर जो जो शिक्षक अभ्यर्थी सीटीईटी और बीटीईटी से किए हुए हैं, परीक्षा ऑलरेडी वो दिए हुए हैं, आप डायरेक्ट उसकी प्रक्रिया शुरू करते। इतने दिनों से ये घुमाने का क्या उद्देश्य है हम समझ नहीं पा रहे हैं। लोग ठगा महसूस कर रहा है, ये बच्चे के भविष्य के साथ खिलवाड़ है। और सदन के अंदर भी बार बार हमने मामला उठाते रहा, सरकार जवाब नहीं दी। सदन समाप्त होने के बाद ये महाठगबंधनों की जमात लोगों को ठगने के लिए नए नए तरीके निकाले हैं। ये कतई उचित नहीं है, बिहार के हित में नहीं है और बिहार के बच्चों के भविष्य के साथ ये खिलवाड़ है।
तो सुना आपने कि क्या कुछ कहा। बता दें कि नई शिक्षक नियमावली को लेकर कहीं ना कहीं शिक्षकों में जो उत्साह था वो कहीं ना कहीं उसमें अब निराशाजनक हाथ लग रहा है। वहीं विपक्ष भी हमलावर है। बिहार बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष Vijay Kumar Sinha ने तो सीधा सीधा आरोप लगाया और कहा कि बिहार में महागठबंधन की सरकार नहीं बल्कि ठगबंधन की सरकार है और अब तो आम जनता को भी ठगने की कोशिश कर रहा है। इस पर बस इतना ही। बने रहिए News4Nation के साथ। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। धन्यवाद।